मध्य प्रदेश में लोकसभा चुनाव से ठीक पहले कांग्रेस को एक बड़ा झटका लगा है। कांग्रेस के पूर्व केंद्रीय मंत्री, पूर्व पीसीसी चीफ और चार बार के राज्यसभा सदस्य रहे सुरेश पचौरी ने अपने एक दर्जन समर्थकों के साथ कांग्रेस छोड़कर BJP ज्वाइन कर ली है। सुरेश पचौरी एक बड़ा नाम है जिनका प्रदेश में काफ़ी जनाधार है, प्रदेश अध्यक्ष रह चुके हैं और सुरेश पचौरी के साथ में धार से पूर्व सांसद रहे गजेंद्र सिंह राजूखेड़ी ने भी BJP ज्वाइन की है। कांग्रेस के विधायक रहे इंदौर से संजय शुक्ला ने BJP ज्वाइन की है। देपालपुर से विधायक रहे विशाल पटेल ने BJP ज्वाइन की है। साथ ही पूर्व विधायक अर्जुन पलिया, जिनका होशंगाबाद क्षेत्र में काफ़ी अच्छा प्रभाव है, उन्होंने BJP ज्वाइन की है और उनके बेटे सतपाल पलिया, जो कांग्रेस में प्रदेश उपाध्यक्ष थे, उन्होंने ज्वाइन की है। साथ ही कैलाश मिश्रा, जो भोपाल कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष थे, उन्होंने भी BJP ज्वाइन की है। इन एक दर्जन नेताओं के BJP ज्वाइन करने से कहीं ना कहीं लोकसभा में कांग्रेस को काफ़ी नुकसान होगा। भोपाल, अगर हम बात करें लोकसभा वार सीटों की, तो भोपाल, होशंगाबाद, इंदौर और धार जैसी लोकसभा सीटों में कांग्रेस को काफ़ी नुकसान उठाना पड़ेगा। वहीं जब आ, सुरेश पचौरी ने BJP ज्वाइन की, तब मीडिया ने उनसे सवाल किया कि आखिर आपने कांग्रेस को क्यों छोड़ा, BJP क्यों ज्वाइन की, तो उनका कहना था कि धर्म के साथ कोई समझौता नहीं किया जाएगा। कांग्रेस ने जिस तरह से रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के निमंत्रण को ठुकराया है वो अमर्यादित है। आ, ये जो अपमान है हम नहीं सह सकते। और साथ ही जो कांग्रेस पहले वाली कांग्रेस थी वो कांग्रेस नहीं नहीं है। कांग्रेस पहले कहती थी जात ना पात की बात, और वहीं लेकिन अब कांग्रेस पता नहीं किसके दबाव में, किसके प्रभाव में इस तरह की बातें कर रही है और कांग्रेस बदल गई है। तो कुल मिलाकर कहीं ना कहीं लोकसभा चुनाव से ठीक पहले कांग्रेस को एक बड़ा झटका लगा है। एक दर्जन नेताओं ने कांग्रेस छोड़ी है और कांग्रेस छोड़ने के बाद सुरेश पचौरी ने एक शेर कहा कि राख के ढेर में शोला है ना चिंगारी, यानी कि सुरेश पचौरी ने साफ कर दिया कि कांग्रेस अब ढेर राख का ढेर हो चुकी है जिसमें शोला है ना चिंगारी। अब देखने वाली बात यह होगी कि आने वाले दिनों में और कितने लोग कांग्रेस छोड़कर BJP का दामन थामते हैं और उससे लोकसभा चुनाव में कांग्रेस को कितना नुकसान होता है। कैमरा पर्सन अभिषेक सिंह के साथ NDTV के लिए भोपाल से Izhar हसन खान।